Hello friends, welcome to Himanshi's Food Corner. आज मैं आपको सूजी की ऐसी रेसिपी बनाऊंगी जो आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी और ये रेसिपी आपको खाने में बहुत टेस्टी लगेगी और ये बहुत ही कम टाइम में बन भी जाएगी। तो चलिए करते हैं शुरुआत। इसके लिए हम एक कटोरी सूजी लेंगे। सूजी आप मोटी पतली कोई सी भी ले सकते हैं और फिर हम इसमें एक या थ्री फोर्थ कप दही लेंगे। दही आप चाहें तो ताज़ी भी ले सकते हैं या एक दिन पुरानी खट्टी दही भी ले सकते हैं। अब हम दही और सूजी को एक बाउल में डालेंगे और फिर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मेज़रमेंट के लिए आप घर में कोई सी भी कटोरी या कप सेट कर लीजिए और उसी से ही नाप के डालिए। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जैसे ही थोड़ा सा बैटर गाढ़ा लग रहा है तो हम इसमें एक कप मैंने जिस कप से मैंने सूजी ली थी उसी कप से मैंने एक कप पानी लिया। पानी को हम धीरे धीरे करके डालेंगे। तो मैंने वन फोर्थ कप पानी डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम सूजी को साइड में रख देंगे रेस्ट के लिए। इसमें मैंने थोड़े से चने लिए हैं। चने से क्या होगा, ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी बनेगी। अगर आप चाहें तो चने लीजिए, नहीं तो आप कोई बात नहीं स्किप भी कर सकते हैं, खाली आलू से भी बना सकते हैं। चने डालने से क्या होगा कि ये, ये रेसिपी हेल्दी बनेगी। तो मैंने ये ओवरनाइट सोक करने के लिए रख दिए थे, वो चने लिए। आप चाहें तो इसकी जगह पनीर का भी यूज़ कर सकते हैं या ओनली आलू से भी बना सकते हैं। अब मैंने एक कद्दूकस किया हुआ आलू ले ले लिया, ये उबला हुआ आलू था और थोड़ी सी हम इसमें प्याज डालेंगे। आप चाहें तो प्याज नहीं खाते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। एक या दो इसमें हरी मिर्ची ली है, वो आप अपने टेस्ट का अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे और हाफ टी स्पून काला नमक डालेंगे। काला नमक से टेस्ट अच्छा आता है, इसलिए आप इसका ज़रूर यूज़ करें। और वन फोर टी स्पून हम इसमें गरम मसाला डालेंगे और थोड़ा सा फ्रेश धनिया डालेंगे। फ्रेश धनिया का इसमें टेस्ट आ जाएगा, इसलिए आप इसका यूज़ ज़रूर करें अगर आपके पास हैं तो। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं। इस मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मिक्स करने के बाद हम इस मसाले को थोड़ा सा हाथ में लेंगे और इसे गोल गोल करके इस तरह इसकी राउंड शेप बना लेंगे और इसी तरह हम इसमें तीन राउंड शेप बना लेंगे। अब जब तक ये बैटर मतलब सूजी का अच्छे से रेस्ट होके तैयार हो गया है और ये थोड़ा गाढ़ा हो गया है तो हम इसमें जो पानी बच गया था वो पानी इसमें अच्छे से डाल देंगे। मतलब इसमें टोटल मिला के एक कप पानी लगेगा। सूजी का जो बैटर है बहुत ज़्यादा गाढ़ा या पतला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मीडियम कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। इस तरह से मैं आपको दिखाती हूँ कि इस तरह से होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, क्योंकि नमक हमने स्टफिंग में भी डाला है तो आप इसमें थोड़ा कम ही नमक डालें। तो मैंने इसमें वन टीस्पून नमक डाला है, आप चाहें तो कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। नमक को हम अच्छे से मिला लेंगे और इसमें वन फोर टीस्पून बेकिंग सोडा डालेंगे, जिसे खाने का भी सोडा कहते हैं। अगर आप चाहें तो सोडे की जगह इसमें इनो भी डाल सकते हैं, इनो आप इसमें आधी चम्मच डाल सकते हैं। अब मैंने इस टाइप की जो कटोरियाँ ली है, जो नॉर्मली सबके घर में मिल ही जाती हैं, तो इस टाइप की मैंने कटोरियाँ ली हैं और इसमें आप थोड़ा सा तेल या घी डाल के इसको अच्छे से ग्रीस कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कि ये बैटर अच्छे से चिपकेगा नहीं और जो हम breakfast बनाएंगे वो अच्छे से निकल भी जाएगा।
अब हम इसमें बैटर डालेंगे तो दो चम्मच अच्छे से बैटर इसमें भर देंगे। बैटर बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, मतलब जो भी कटोरी है वो वन फोर्थ होनी चाहिए, इतना ही हम इसमें बैटर डालेंगे। और फिर जो हमने मसाले की जो राउंड शेप की जो लोइयाँ बनाई थी वो इसमें अच्छे से डाल देंगे। बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करेंगे, बस इसी तरह ऊपर से हल्के हाथ से रख देंगे। फिर हम ऊपर से थोड़ा सा बैटर डालेंगे, बहुत ज़्यादा बैटर नहीं डालेंगे, बस इतना ही डालेंगे कि ये इस तरह कवर हो जाए। इसी तरह हम तीनों बॉल्स में थोड़ा थोड़ा करके बैटर डाल देंगे। फिर हम इसे थोड़ा सा इस तरह टैप करेंगे कि ये इक्वल हो जाए बैटर और जो एयर बबल है वो भी सारे निकल जाए। फिर हम मैंने इसमें थोड़ा सा फ्रेश धनिया डाला है, आप चाहें तो डाल भी सकते हैं और स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा चिल्ली पाउडर ऊपर से इस तरह डाल दिया कि ये दिखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। अब हम कढ़ाई में गर्म पानी लेंगे, उसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे और फिर इसे पाँच से दस मिनट के लिए इनको अच्छे से नाश्ते को पकने देंगे। पाँच से दस मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे और स्टिक डाल के देखेंगे कि अच्छे से पक गए हैं। जैसे अब मैंने देखा है कि अच्छे से पक गए और ठंडा होते ही इसे निकाल लेंगे। ठंडे होने के बाद हम इसे साइड से नाइफ से इस तरह स्क्रैप करेंगे या हटाएँगे तो देख सकते हैं आप कि अच्छे से हट भी रहा है, क्योंकि हमने घी लगाया था इस तरह, इसलिए ये अच्छे से साइड में से हट भी रहा है। और आप ये ठंडा होने के बाद ही करें, नहीं तो आप गरम-गरम में करेंगे तो क्या है कि स्टफिंग जो नीचे से चिपक भी सकती है। अब हम एक प्लेट लेंगे और उस पर थोड़ा सा इस तरह टैप करेंगे और आप देख सकते हैं कि कितना इजीली निकल गया है, बिल्कुल भी चिपका भी नहीं है। और आप पास से दिखाऊं तो ये कितना जालीदार बना है ये नाश्ता। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। अब मैं इसको सीधा रख देते हैं और आप चाहें तो इसे गेस्ट को या बच्चों को या किसी को भी इस तरह सर्व करेंगे तो ये बहुत चाव से खाएंगे। और मैं इसको दबा के बताती हूँ कि ये कितना ही सॉफ्ट बना है, बहुत ही स्पंजी बना है। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और मैं कट करके बताती हूँ कि रेसिपी कितनी अच्छी बनी है और अंदर से मसाला भी कितने अच्छे से दिख रहा है।